आप शायद जानती हैं नंदिता मैम, दरअसल किसी ने गैर कानूनी तरीके से मेरा computer हैक कर लिया है, मेरा data चोरी कर लिया है और उससे छेड़छाड़ भी की है। एक एंड यूज़र के तौर पर मैं इससे कैसे निपट सकता हूँ?
राजेश, अगर तुम्हारा computer इंटरनेट कनेक्शन से जुड़ा है तो तुम कभी भी हैकर्स का निशाना बन सकते हो। ये हैकर्स वायरसेस और कमज़ोर सॉफ्टवेयर के ज़रिए तुम्हारे सिस्टम में घुसपैठ कर लेते हैं। इस तरह के थ्रेट से बचने के लिए तुम्हें cyber security की जानकारी होनी बेहद ज़रूरी है।
नंदिता मैम, तो आप मुझे cyber security के बारे में और जानकारी दे सकती हैं?
बिल्कुल राजेश। एक यूज़र के तौर पर जब भी तुम इंटरनेट के ज़रिए जानकारी लेने या बिज़नेस के लिए अपने computer में एक्सेस करते हो तो नेटवर्क थ्रेट का खतरा हमेशा बना रहता है। तुम्हें हर वक्त ऐसे वायरसेस और कमज़ोर सॉफ्टवेयर से निपटना होगा जो किसी ने तुम्हारे सिस्टम में घुसपैठ करने के लिए डिज़ाइन किया हो। साथ ही सभी कंप्यूटर्स अच्छी तरह काम भी नहीं करते। इसीलिए computer का परफॉर्मेंस इशू बड़ा मसला बन जाता है। इसी वजह से उन सभी के लिए cyber security सबसे बड़ा मामला होना चाहिए, जो इंटरनेट का इस्तेमाल कर जानकारी हासिल करते हैं। तो चलो, पहले हम ये समझ लेते हैं कि कमज़ोर cyber security के पीछे क्या आम वजह हैं। अगर कोई घुसपैठिया किसी के computer तक पहुँच जाए तो इसके लिए एक खराब या कमज़ोर पासवर्ड को सबसे आम वजह माना जाएगा। इससे यूज़र की निजी जानकारी चोरी होने का खतरा बना रहेगा। data लॉस और इससे भी ज़्यादा वित्तीय नुकसान के चलते बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है।
अच्छा, सच में? तब तो मुझे लग रहा है कि मेरा पासवर्ड भी बहुत कमज़ोर है।
अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है राजेश, तो आश्चर्य की बात नहीं कि कोई तुम्हारे computer में आसानी से प्रवेश कर ले।
क्या आपके पास इस मसले का हल है नंदिता मैम?
हाँ, ज़रूर राजेश। इंटरनेट कनेक्शन के ज़रिए अपने computer को साइबर स्पेस से जोड़ने के लिए एक पासवर्ड की ज़रूरत होती है। पहले यही जानते हैं कि पासवर्ड क्या है और कैसे काम करता है।